हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। हम bpsc टारगेट बैच सीरीज में ancienthistory जो रिवीजन सीरीज चल रहा है उस पर चर्चा करेंगे, जिसमें आज टॉपिक है बौद्ध धर्म। तो आज के टॉपिक पर हम लोग चर्चा किन किन बिंदुओं पर करेंगे उसे देखेंगे। बौद्ध धर्म एक समान परिचय देख लेंगे, बौद्ध धर्म का दर्शन क्या है, बौद्ध धर्म प्रचार और लोकप्रियता के कारण क्या थे उसको देखेंगे, बौद्ध धर्म की उत्पत्ति के कारण क्या रहे, ज्ञान प्राप्ति कैसे हुई, धर्म चक्र परिवर्तन क्या है, बौद्ध बुद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं उनके प्रति क्या क्या हैं जो आपको एग्जाम ओरिएंट प्रश्न के तौर पर देखने को मिलता है, बौद्ध धर्म का सिद्धांत क्या है, महत्वपूर्ण सिद्धांतों की चर्चा कर लेंगे, बौद्ध धर्म के तीन रत्न या त्रिरत्न क्या है जिस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे, दस दक्षशील क्या है, त्रिपिटक क्या है, बौद्ध धर्म और बिहार किस रूप से महत्व रखते हैं, सभी बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। चार आर्य सत्य क्या है, अष्टांगी मार्ग क्या है, बुद्ध के पांच शिक्षाएं क्या है जिसे हम पंचशील कहते हैं, बुद्ध संगीतियाँ कौन कौन सी हुई हैं, किसके शासनकाल में हुई हैं, तो सभी बिंदुओं की चर्चा करेंगे। बौद्ध धर्म और इसकी विशेषताएं क्या हैं, बोधिसत्व और इसकी विशेषताएं क्या हैं, बौद्ध धर्म की शाखाएं कौन कौन से जन्म आगे चलकर जन्म ली थी जो आज तक विद्यमान है, बौद्ध धर्म विश्वविद्यालय क्या है, कौन कौन से हैं, स्थान उसके संस्थापक कौन कौन है, यूनेस्को के बौद्ध धर्म और संबंधित विरासत क्या है, अब बिहार में बौद्ध है क्या क्या है, बिहार में बौद्ध के संदर्भ में हम कुछ चर्चाएं देख लेंगे। कुल मिलाकर बात अगर हम करें तो आपके लिए यहाँ से प्रश्न आपको एक से दो प्रश्न आपको एग्जाम में प्रत्येक एग्जाम में देखने को मिल जाता है। तो हम इसी संदर्भ में इस रिवीजन सीरीज को कवर करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, yukti ias को सपोर्ट कीजिएगा और इस बार कोड को स्कैन करके आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं yukti ias का, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट सेक्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कराया जाए जिससे आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम पर जाकर आप yukti ias टाइप कीजिएगा, इसी लोगों के साथ हम आपको मिल जाएंगे, या इस बार कोड को स्कैन करके भी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा विजिट कर सकते हैं वेबसाइट जिसमें W W dot yukti I A S dot in, जिस पर सारी सुविधाएं आपको उपलब्ध होंगी। सब्सक्राइब हो जाता है तो बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन समय के साथ आपको मिलते रहे। देखिए, बौद्ध धर्म सामान्य परिचय की अगर हम बात कर ले तो सबसे पहले ध्यान रखिए, बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे गौतम बुद्ध, उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिल वस्तु अर्थात पिपरवा के निकट नेपाल की तराई में अवस्थित लुम्बिनी या रुमनदेई हम इसे बोलते हैं, लुम्बिनी को में हुआ था। उनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। तो यहाँ से एक प्रश्न आपको जरूर पूछा जाता है एग्जाम में, यहाँ से प्रश्न आ चुके हैं पी वाई क्यू। देखिए, मैं शुरुआत में ही बोलूँ, मेरे क्लास सेशन को आप जज इस आधार पर कीजिएगा जिसमें आपको पी वाई क्यू क्या सॉल्व हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं, उससे रिलेटेड प्रश्न जो बच जा रहे हैं वो एग्जाम में ज़रूर आएंगे, ध्यान रखिएगा। आप इस चीज़ से जज कर पाइएगा। क्या मेरे प्रत्येक स्लाइड से दो तीन प्रश्न आपको सॉल्व हो रहे हैं पी आई क्यू से, तो आप ज़रूर इस वीडियो को अंतिम तक देखिए, अन्यथा आप जाके दूसरे वीडियो को देख सकते हैं।
चलिए आगे हम बात कर ले गौतम बुद्ध के पिता शुद्धोधन जो थे उनका कपिल वस्तु, ध्यान रखिएगा इनका नाम जरूर याद रखिए, कपिल वस्तु के गणतांत्रिक शाक्यों के प्रधान थे। उनके माता महादेवी कौशल राजवंश था, यहाँ से भी पी वाई क्यू आपको देखने को मिलेगा। शीघ्र उनकी माता का देहांत और उनकी जो मौसी थी अर्थात प्रजा महाप्रजापति गौतमी उनका पालन पोषण करती हैं और उनका बाद में भरण पोषण करते हुए बौद्ध भी अपना लेती हैं। ध्यान रखिएगा उनके पत्नी का नाम, महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोदा था, पुत्र राहुल था। तो ये सब पीटी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। महाभिनिष्क्रमण आपको इसके टर्मोलॉजी के तौर पर देखने को मिलेगा, जिसमें बौद्ध साहित्य में बुद्ध के गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। गौतम बुद्ध कितनी अवस्था में, उनतीस अवस्था में आपको गृह त्याग कर दी थी। इनके लिए लोकोक्तियाँ बहुत प्रचलित है, जो आपको मेंस मेंटरशिप प्रोग्राम में क्लासेज चलाई जाती है फाउंडेशन बेचे में, तो ये सब चीज़ें बताई जाती है विस्तृत कहानी पर। पीटी फैक्ट की जानकारी से आपको इतनी जानकारी रखनी है, कुछ कुछ पीटी फैक्ट रखनी है जानकारी। ध्यान रखिए उन्होंने जीवन से संबंधित चार दृश्यों से प्रभावित होकर क्या किया, संन्यास या त्याग के तौर पर जीवन यापन करने का प्रयास किया, जिसमें हम बात करेंगे वृद्ध व्यक्ति को देखते हैं सबसे पहले, उसके बाद रोगी को देखना, नेक्स्ट है मृतक को देखना और उसके संन्यासी को देखना। ये चार कालक्रम जो काल घटनाएं थी, काल घटनाएं थी बुद्ध को, सिद्धार्थ को बुद्ध बनाने के लिए अग्रसर कर दिया। और ध्यान रखिएगा यही महत्वपूर्ण घटना आपसे क्रम में आपको कई दफ़ा पूछा गया है, तो क्रम की संख्या याद रख लिए, कौन सबसे पहले हुआ, सबसे पहले वृद्ध, रोगी, उसके बाद मृत, उसके बाद संन्यासी व्यक्ति को देखते हैं। बुद्ध के गृह त्याग करने का प्रतीक क्या है, घोड़ा माना जाता है। घोड़े में उनका नाम क्या था, कंथक, और सारथी का नाम चन्ना। तो कम से कम ये आपको पीटी फैक्ट याद होना चाहिए, यहाँ से प्रश्न आपको पूछा गया है। नेक्स्ट है बुद्ध के लगातार भ्रमण कर केवल वर्षा ऋतु छोड़कर 40 साल उपदेश दिया। तो ये आपको ध्यान रखिएगा, एक लंबा ऐतिहासिक इनका रहा है प्रवचन देने का, अपने आदर्शों को, अपने जीवन शैलियों को लोगों को बताने का। अब ध्यान रखिएगा, मैं जो पी वाई क्यू बोल रहा हूँ तो केवल bpsc ही नहीं है, ध्यान रखिएगा UPSC, BPSC, UPPCS, MPPCS, RS, Rajasthan, Chhattisgarh, India में जितने भी एग्ज़ाम होते हैं हिंदी स्टेट पीसीएस, सारे पीसीएस का निचोड़ आपको यहाँ मिल जाएगा। तो इसलिए पी वाई क्यू आप अच्छे से कवर करने का प्रयास कीजिए। चलिए आगे हम बात करें, इन्होंने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया, कौशल प्रदेश, जहाँ जिसकी राजधानी श्रावस्ती थी, वहाँ सब सर्वाधिक प्रश्न, सर्वाधिक आपको क्या दिया गया, उपदेश इनके द्वारा दिया गया। और ध्यान रखिएगा यहाँ से पी वाई क्यू पूछा गया है। अगर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कोऑपरेट कीजिए, एक दूसरे का सहयोग कीजिए। बेहतर सीरीज लाया गया है तो बिना सहयोग के हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अपने दोस्तों, मित्रों, सहपाठियों को जरूर बताएं। लिंक शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर, जहां आपका सोर्स है वहां लिंक शेयर कर सकते हैं वीडियो का। चलिए आगे हम बात करेंगे बौद्ध धर्म का दर्शन क्या। तो ध्यान रखिए सिद्धार्थ गौतम जो थे उनकी शिक्षा जीवन के अनुभवों पर आधारित था। तो अनुभवी व्यक्ति जो क्या होता है, अनुभवी व्यक्ति अपने जीवन को के आदर्शों को क्या बनाता है, जो उसकी कठिनाइयाँ होती हैं, उसके जो सुख दुख होते हैं, उसने जीवन में जो सीखा उसी को अपने आदर्श के तौर पर दूसरों को बताता कि आप ये गलती नहीं कीजिए। इसलिए जब भी आप देखते हैं जो फेल्योर एस्पिरेंट होता है वो बेहतर आपको मार्गदर्शन करता है, इसलिए कि वो गलती नहीं करनी है आपको, गलतियाँ नहीं करनी है जो उसने कर रखी है, उससे सुधार करना। मैंने ये सुधार किया तो मैं यहाँ तक पहुँचा, ऐसा बुद्ध बोलते थे। इन सब चीज़ों को ध्यान रख, इसलिए जीवन के अनुभव के आधार पर उन्होंने अपने दर्शन को अभिव्यक्त किया था। बौद्ध धर्म के प्रचार और लोकप्रियता का कारण क्या था? तो मैंने जैन धर्म में भी बातें कही थी। उत्तर वैदिक काल के बाद जो स्थितियाँ उत्पन्न हुई और उसके बाद जैन धर्म ने जो चीज़ें हुई थी, सबसे पहले ध्यान रखिएगा उदार और लोकतांत्रिक प्रवृत्ति था बौद्ध धर्म का, जिसमें ब्राह्मण धर्म के विपरीत कहीं अधिक उदार और लोकतांत्रिक था और निम्न वर्गों का समर्थन हासिल था। इसमें वर्ण व्यवस्था को प्रहार किया गया था, तो इसलिए यह लोगों के मनों को भाया। सरल भाषा, सरल भाषा ध्यान रखें, बुद्ध ने जिस जिस भाषा में पाली भाषा का प्रयोग किया वह जनसाधारण की बोली बन जाने वाली भाषा थी। तो कमेंट सेक्शन में बताइए जैन धर्म में किस भाषा का प्रयोग किया गया था, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, तो आप लोगों को जरूर बताना चाहिए। बुद्ध का व्यक्तित्व भी एक महत्वपूर्ण कारक रहा बौद्ध धर्म के प्रचार और विकसित करने में। इसने क्या किया, दयालु अहंकार रहित थे वे, वे शांत स्वभाव के थे, सरल दर्शन थे, त्यागपूर्ण जीवन ने जनता के उनकी और आकर्षित किया। जैन से भी बेहतर इन्होंने अपने अपने अस्तित्व को, अपने व्यक्तित्व को, अपने आचरण व्यवहार को लोगों के सामने प्रस्तुत किया, जिसने जिससे लोग और भी प्रभावित। यह महत्वपूर्ण कारक लोकप्रियता का कारण था। कम खर्चीला माना गया, क्यों? महंगे अनुष्ठान जो आपको उत्तर वैदिक काल में हो रहे थे, उसने वैदिक धर्म की तुलना में बौद्ध धर्म को कम खर्चीला रहा, जिसके कारण आप बौद्ध धर्म में लोग शामिल हुए। शाही संरक्षण भी एक महत्वपूर्ण पक्ष था, क्योंकि उस दौरान समकालीन जो प्रसेनजीत, विश्व विश्व बिंबिसार, अशोक, कनिष्क जैसे राजाओं ने क्या किया कि संरक्षण, बौद्ध धर्म को संरक्षण किया। समकालीन राजाओं ने, बाद के राजाओं ने भी क्या किया कि संरक्षण दिया। इससे पूर्व भारत और बाहरी भी प्रचार करने में मदद दिया। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने बच्चों को श्रीलंका भेजा। उसके बाद और भी उत्तर पूर्वी राज्यों में हमारा बौद्ध धर्म विस्तृत होता है। तो आज देखते हैं कंबोडिया, थाईलैंड, ये सब जो क्षेत्र है आपको बौद्ध बहुसंख्यक के तौर पर देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में बौद्ध धर्म की उत्पत्ति का कारण क्या था। तो देखिए बौद्ध उत्पत्ति का कारण सबसे महत्वपूर्ण जानिएगा, महंगे और जटिल वैदिक कर्मकांड, अंधविश्वास, मंत्रों से लोगों का भ्रमित होना। जो संस्कृत, जो आर्यों की भाषा संस्कृत के तौर पर देखने को मिली, कलिष्ठ थी, जिसके कारण ये लोग इससे बाहर निकलना चाहते थे चीज़ों को साधारण शब्दों में, क्योंकि आम जनता साधारण और सरल चीज़ समझती है। कल भी वो स्थिति थी, आज भी स्थिति, आने वाले सौ साल के बाद भी वही स्थिति होगी। अब बौद्ध धर्म अपने अनुयायियों को संसारिक सुखों में लिप्त होने, कठोर संयम, तपस्या के अभ्यास जो दो चरण से बचने के लिए बात करते हैं, वो क्या करने बचने के लिए कहा, केवल साधारण शब्दों में ही अपने व्यवहार, अपने व्यक्तित्व में परिवर्तन कर आप मार्ग प्राप्त कर सकते हैं। अब ध्यान रखें, इसके स्थान पर मध्यम मार्ग अर्थात मध्यम प्रतिपदा की बात की, या मध्यम मार्ग का वर्णन किया जिसका पालन उन्होंने किया था। अर्थात हम स्ट्रीम लेवल पर काम नहीं करेंगे, स्ट्रीम लेवल पर, लो लेवल पर भी काम नहीं करेंगे, अर्थात हम बीच पर मध्यम मार्ग पर काम करेंगे और जो मध्यम मार्ग पर काम करता है वो सफल होता है। ध्यान रखिएगा, सफल होता है। मैं यह मैं भी यह चीज़ को जानता हूँ, समझता हूँ।
ऐसा नहीं कि केवल एग्जाम में ही सक्सेस हो जाना, जीवन में भी बहुत चीज़ें सक्सेस की बातें होती हैं। तो आप इस चीज़ को समझिएगा कि जो मध्यम मार्ग होगा, चीज़ों को संतुलित करके चलेगा, वो क्या होता है, वो सफलता प्राप्त करता है। यह अतीत, अतीत में बौद्ध धर्म के मूल, ध्यान रखिए, धर्म के मूल क्या थे, वेदांत थे, सांख्य दर्शन थे, उपनिषद थे। अगर आपसे कभी प्रश्न पूछ दे क्या, क्या बौद्ध धर्म पूर्णतः वैदिक संस्कृति का विरोध करता था? बिल्कुल नहीं करता था। एक ध्यान रखिएगा, उसके उपदेश जो थे, उन बौद्ध के जो महात्मा बुद्ध के जो उपदेश थे वो वेदांतों से प्रभावित रहे हैं, सांख्य दर्शन से प्रभावित रहे, उपनिषदों से भी प्रभावित हुए हैं। तो इस तरीके से वैदिक संस्कृति पूर्णतः गलत नहीं था। हाँ, कुछ कुरीतियाँ थी जो समय के साथ बदलाव की मांग कर रही थी। क्लियर है? चलिए आगे बात करेंगे। उपनिषदों की शिक्षा जो थी अत्यधिक दार्शनिक थी और इसलिए सभी पर बोझ नहीं आई। तो ध्यान रखिएगा, इन सभी चीज़ों को लेकर बदलाव देखने को मिला। भारत में प्राचीन कठोर जाति व्यवस्था में समाज तनाव उत्पन्न हुआ, तो ये उत्पत्ति का कारण माना गया। क्लियर है? अब है कि इन सभी जो चीज़ों के साथ व्यापारिक आर्थ-, व्यापार और आर्थिक समृद्धि के वृद्धि में कारण वैश्य, जो वैश्य समाज था, अपनी सामाजिक स्थिति सुधार की इच्छा करते थे, क्योंकि वो बड़ा बदलाव करना चाहते थे, सब अपनी महत्ता, महती भूमिका अदा करना चाहते, जिसके कारण ये सब चीज़ें उत्पत्ति का कारण बना। ब्राह्मणों के वर्चस्व के कारण समाज में अशांति फैली थी। गोवध प्रथा नई कृषि व्यवस्था के लिए बाधा बन रही थी, क्योंकि आप देखते होंगे वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में जब गोवध संख्या बढ़ने लगी, अपने अतिथियों को सत्कार के लिए ये सब चीज़ें करने की जाने लगी। जब कृषि और वृहद हुआ, मैंने आप लोग को बताया था कृषि जब और वृहद हुआ तो संसाधन वितरण होने लगा, संगठन होने लगा, तो क्या हुआ, हल जोतने के लिए, हल जोतने के लिए गाय और बैलों का मांग बढ़ने लगी, पर यहाँ गो हत्या कर्मकांडों के कारण बढ़ रहे थे, जिसके कारण और भी चीज़ें देखने को मिली। कर्मकांड का मतलब ब्राह्मण कर्मकांड के यहाँ संदर्भ नहीं समझिएगा, इसके अर्थ बहुत से थे, जिसमें अतिथि थे, कुछ उत्सवों पर हो रहे थे। इस तरीके से समझने का प्रयास, क्योंकि खाद्य सामग्री में उपलब्ध जो संसाधन था वो भी एक कारक माना गया। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं, चीज़ों को समझते हैं। अब नेक्स्ट में समझिएगा ज्ञान प्राप्ति बुद्ध, बौद्ध, बुद्ध को कैसे हुआ था, बौद्ध धर्म कैसे विकसित हुआ। तो ध्यान रखिएगा, बुद्ध का प्रथम गुरु जो वैशाली के अलार कलाम थे, जो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। तो प्रश्न यहाँ से पी वाई क्यू में पूछा है, सांख्य दर्शन बुद्ध को किसने सिखाया था, तो अलार कलाम का नाम याद रखना है। उन्होंने संन्यास काल के शिक्षा प्राप्त की और रुद्रक रामपुत्र का नाम याद रखें, उनके एक और गुरु थे। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, अगर पूर्वकालिक गुरुओं के बारे में पूछे तो इनका नाम याद रखना है। बुद्ध ने उरुवेला, बोध गया, निरंजना नदी के तट पर कठोर तपस्या की और सुजाता नामक लड़की से लड़की जी थी, उनके हाथ से खीर खाती और उपवास तोड़ा। तो इसका सुजाता का भी नाम याद रखना, और कम से कम ये तो पी वाई क्यू में पूछा गया तो इसका नाम याद रखना है, क्योंकि पी वाई क्यू में प्रश्न पूछा जा चुका है।
पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाखी पूर्णिमा के दिन बोध गया एक पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त होती, संबोधि कहलाते हैं और तब से बुद्ध अर्थात प्रज्ञावान कहलाने लगे और पीपल वृक्ष के कारण जहाँ ज्ञान प्राप्त हो उसे बोधि वृक्ष किया जाए। वैशाखी पूर्णिमा बौद्ध धर्म में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? आप कमेंट सेक्शन में बताइए। कभी मैंने बताया था आप लोगों को डीएनए सीरीज में भी, जब बौद्ध पूर्णिमा आया था तो इनके जन्म मरण और शिक्षा का जो दिन है वह वैशाखी पूर्णिमा है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। बुद्ध को तथागत भी कहते हैं, अर्थात वस्तुओं की वास्तविक जानकार के तौर पर मैत्रेय भी कहते हैं, शाक्य मुनि भी कहते हैं। तो बुद्ध के अन्य नाम क्या है, इसको भी जानकारी में रखिएगा। धर्मचक्र परिवर्तन क्या है बौद्ध धर्म में, जो महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। बुद्ध धर्म जो थे, बुद्ध ने अपने ज्ञान का प्रथम जो प्रवचन ऋजुपतन अर्थात सारनाथ में, इसका पुराना नाम क्या था? ऋषिपतन। याद रखिएगा, सारनाथ को ऋषिपतन भी कहा जाता था। पांच ब्राह्मणों को, जिसमें भदई, वप, अज, असी और कौंडिल को दिया था, जिसे धर्म चक्र परिवर्तन करता था, अर्थात नया विचार व्यक्त किया था, जिसको ही धर्म के आधार परिवर्तन की बात की थी। तो ये पांच जो लोग थे ब्राह्मण थे, उनका नाम याद रखिएगा। क्लियर है। आनंद, आनंद जो थे बुद्ध के सबसे प्रिय शिष्य थे। बुद्ध आनंद के ही संबोधित करके अपने उपदेश देते थे, अर्थात बुद्ध यहाँ बैठे रहते थे और सामने आनंद बैठे रहते थे, उन्हीं को संबोधित करके आपको यह क्या करते थे, अपना विचार व्यक्त करते थे, आसपास के लोग उनको सुनते थे। अब आनंद के कहने पर ही बुद्ध में बौद्ध संघ में स्त्रियों का प्रवेश अनुमति दी गई। हालांकि ध्यान रखिएगा, शुरुआती दौरों में महात्मा बुद्ध स्त्रियों के प्रवेश को नहीं मान रहे थे, पर वो प्रिय, प्रिय आपका जो प्रिय होता है, एक आलोचना यहाँ से निकल के आता है कि पूर्णतः बोध है ना, बौद्ध न्यूट्रल नहीं रह पाए। क्यों? क्योंकि आनंद के प्रेम में, आनंद के प्रिय प्रियता के कारण उन्होंने एक यह डिसीजन उनके प्रभाव में लिया, अपने परिवर्तन था, स्वविवेक, स्वविवेकीय शक्ति का प्रयोग उन्होंने नहीं किया, क्योंकि उनको अपने मन में चर्चा थी, उनके मन में बात होता था कि वो स्त्रियों का प्रवेश वर्जित रखेंगे संघ में। क्लियर है। पर आनंद के बार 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 दबाव देने के कारण, आनंद के बार बार एजिस्ट करने के बाद ये चीज़ें संभव हो पाई। तो यहाँ आलोचना आप कर सकते हैं। अब महाप्रजापति गौतमी बुद्ध के विमाता, अर्थात बुद्ध के जो मौसी भी रही हैं, उनकी, उनकी माता भी रही हैं, ध्यान रखिएगा, सर्वप्रथम बौद्ध संघ में प्रवेश कर लिया। अब मौसी और माता में क्यों बोला? क्योंकि उनके जो बुद्ध के माँ थी उनका देहांत हो गया, उनके पिता से उनका विवाह हुआ था उनकी मौसी का, तो इसलिए ध्यान रखिएगा इस तरीके से, क्योंकि लालन पालन पालन करना अनिवार्य हो गया था, तो ये प्रचलन हुआ करता। आज भी प्रचलन ये धारणाएं समान है, जबकि अगर किसी का अगर बड़ी बहन का मृत्यु हो जाता है, उसकी छोटी बहन उसके अपने जीजाजी शादी कर लेते हो जाता है। ये दवा सामाजिक दवा, ये गलत धारणा ही नहीं है, फिर भी हो जाती है। चलिए आगे हम बात करें, बौद्ध धर्म में बुद्ध में संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं घटनाएं और प्रतीक क्या है। तो हाथी, ध्यान रखिएगा, हाथी माता के गर्भ से आना माना जाता है। हाथी के बाद कम, कलम, कमल बुद्ध के जन्म को माना जाता है। घोड़ा गृह त्याग माना जाता है। बौद्धिक वृक्ष ज्ञान प्राप्ति मानी जाती है। धर्मचक्र आपको प्रथम उद्देश्य माना जाता है। और यहाँ से आपको पी वाई क्यू मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, एक बार टैली जरूर कीजिएगा। इससे अतिरिक्त आपको भूमि स्पर्श याद रखना, इंद्रियों पर विजय प्राप्त करना भूमि स्पर्श माना जाता है। एक करवट सोना महापरिनिर्वाण परिनिर्वाण कहा जाता है, अर्थात मोक्ष की प्राप्ति उनको मृत्यु के संदर्भ में देखने को मिलती है। बौद्ध धर्म के सिद्धांत क्या, आत्मा और ब्रह्म के विमर्श में खुद को शामिल नहीं किया, बल्कि सांसारिक समस्याओं पर ध्यान केंद्रित किया। अब ध्यान रखिएगा, आत्मा और ब्रह्म क्या है, इसके विमर्श पर बौद्ध अर्थात बुद्ध कभी भी अपने विचार उस तरीके से नहीं रखे जितने सांसारिक और समस्याओं पर रखे। अर्थात आम आदमी की क्या समस्या होती है, वो कैसे अपना जीवन को और भी संतुलित कर सकता है, कैसे मध्यम मार्ग पर चल सकता है, इन सभी मुद्दों की उन्होंने चर्चा की थी। बौद्ध धर्म में ध्यान रखिएगा, धर्म स्थानांतरण और नश्वरता को स्वीकार किया गया था। धर्म में परिवर्तन स्थानांतरण आप कर सकते हैं, एक धर्म से दूसरे धर्म, दूसरे धर्म से तीसरे धर्म आप जा सकते हैं, अर्थात धर्म अंतरण की बात की गई थी। अब है कि बौद्ध बुद्ध ईश्वर या आत्मा में विश्वास नहीं करते थे, कर्म और अहिंसा पर बल दिया, वर्ण व्यवस्था के खिलाफ बात करते थे। दुनिया दुखमयी है और लोग इच्छाओं के कारण दुखी है, जो आज तक आपको यह अपने में अनुभूत करते होंगे, अनुभूति प्राप्त करते हो, हमको ये नहीं मिला, हमको वो नहीं मिला, हमको ये नहीं अभी तक कर पाए हैं, तो लोग इच्छाओं के कारण दुखी है, दुखी हैं इसलिए इच्छा इच्छा नहीं है। ध्यान रखिएगा, लोग के महत्वपूर्ण दुख होने का कारण लोगों की इच्छाओं के कारण जन्म लेती है। इच्छाओं पर विजय प्राप्त कर ली जाती है, निर्वाण प्राप्त हो जाएगा, जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति मिल जाएगा। क्लियर है? सिंपल सा लॉजिक आप बौद्ध बुद्ध के धर्म में देख सकते हैं, बुद्ध के दर्शन में देख सकते हैं। अगर हम दसशील की बात करें तो ध्यान रखिएगा, दसशील के संदर्भ में कुछ चीज़ों को ध्यान रखना है। जैसे उससे पहले बौद्ध धर्म के तीन रत्न आपको त्रिरत्न है, जिसमें बुद्ध, धर्म और संघ की बात होती है। यहाँ भी पी वाई क्यू प्रश्न पूछा जा चुका, दस शील से भी पी वाई क्यू प्रश्न पूछा जा चुका, आ चुका है प्रश्न। तो निर्माण और सरल बनाने के लिए बुद्ध ने दस शीलों की बात की थी, अर्थात अहिंसा, सत्य, असत्य, चोरी नहीं करना, पराये धन पर लोभ नहीं करना, नशे से का सेवन न करना, स्त्रियों से दूर रहना। अब देखिए यहाँ पर इसका नेगेटिव वे नहीं लीजिएगा, ठीक है ना। अब मैं इसका एग्जाम्पल दूंगा। दुराचार को दूर रहना, असमय भोजन नहीं करना, सुग-, सुगंधित पदार्थ वर्जित करना, आभूषणों में त्याग करना। अब ध्यान रखिएगा, अब स्त्रियों के दूर न रहने वैदिक काल, सॉरी उत्तर वैदिक काल में भी आपको देखने को मिलता है, महिलाओं को दूर रहने की बात किया जाता है। क्योंकि ध्यान रखिएगा कि जब आप सफलता प्राप्त करना चाहते, अपने मार्ग का उच्चतम स्तर प्राप्त करना चाहते, उच्चतम स्तर प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको भटकाव, भटकावों से दूर रहना चाहिए। मेरा यह मानना है भटकावों से दूर रहना चाहिए। और महिलाओं में यह तीक्ष्ण तीक्ष्ण स्वभाव आपको देखने को मिलेगा कि वो भटकाव का एक कारक बन जाती है, कारक बनती है। अब सभी महिलाएं नहीं होती, पर कुछ जो अधिकतर महिलाएं आपको भटकाव का कारक बनेगी। अब एक दो महिलाओं का एग्जाम्पल लेकर आप इस कॉन्सेप्ट को गलत नज़रिए से नहीं देखिएगा। जब बड़े-बड़े विचारक अगर इस बात को मानते हैं तो स्वभाव से आप भी मान लीजिए, क्योंकि जो चीज़ें हैं आपको समझ। अब महिला सशक्तिकरण, महिलावाद, महिला कॉन्सेप्ट को लेकर इसका आलोचना मत कीजिएगा, रीज़न उसके पीछे। चलिए आगे हम बात करेंगे, कभी विस्तृत चर्चा करनी होगी हम कर लेंगे। त्रिपिटक के बारे में बात करें तो त्रिपिटक तीन है, जिसमें एक पहला विनय पिटक, याद रखिए भिक्षुओं और भिक्षुओं के मठ आधारित जीवन पर लागू होने वाला आचरण अनुशासन का नियम है। तो आपसे पी वाई क्यू में आपने इसे देखा होगा, प्रश्न पूछे जा चुके हैं। विनय पिटक के बाद सूत पिटक याद रखना है। सूत पिटक क्या है? बुद्ध के मुख्य शिक्षा का या धर्म शामिल किया गया। इसमें पांच निकायों या संग्रहों को विभाजित किया, जिसमें दीर्घ निकाय, मज्जी निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय, खुद्दक निकाय। तो सूत क्या, सूत पिटक क्या है? आपको शिक्षा और धर्म के बारे में जानकारी देता है। अब उसके अभिधम्म पिटक क्या है? दार्शनिक विश्लेषण है, भिक्षुओं के शिक्षा और विद्वानों गतिविधियों की व्याख्यात स्वरूप प्रस्तुत करता है। तो यहाँ से प्रश्न आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएंगे, आने वाले समय में भी यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे हम बात करेंगे। इसके अतिरिक्त अन्य बौद्ध ग्रंथों जैसे दिव्यावदान, दीपवंश, महावंश, मिलिंदपनो आदि भी आपको शामिल किए जाते हैं बुद्ध ग्रंथों में, बौद्ध ग्रंथों में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक के तौर पर हम लोग देखेंगे चार आर्य सत्य या चत्वारि आर्यन सत्यानि। कहने का अर्थ है दुख का कारण क्या है, दुख का दुख का कारण क्या है, दुख के कारण का सत्य क्या है, और दुख के कारण का सत्य निरोध क्या है, हम कैसे रोक सकते हैं, और अंत में उसको सत्य का मार्ग कैसे प्राप्त कर सकते हैं, अष्टांगी मार्ग। यह चार मार्ग आपको याद रखने हैं। चार आर्य सत्य है, चार आर्य सत्य के संदर्भ में ही बातें की जाती है। अब ध्यान रखिएगा, बुद्ध ने सिखाया कि सब कुछ दुख है, सब कुछ दुख है, और यह न केवल किसी व्यक्ति द्वारा अनुभव किए गए वास्तविक कष्ट और दुख को संदर्भित करता है, बल्कि इन चीज़ों के अनुभव करने की क्षमता को दर्शाता है। अगर आप किसी विशेष कार्यविधि के लिए किसी चीज़ को महसूस कर रहे हैं, वो दुख का कारण आपको देखने को मिल जाए। दुख के कारण का सत्य क्या है? समुदाय। दुख जीवन का एक हिस्सा है और इच्छा, तृष्णा दुख का मुख्य कारण माना जाता है। दुख का अंत हम कैसे कर सकते हैं? पीड़ा का निर्वाण, निवारण प्राप्त करके समाप्त किया जा सकता है। हम पीड़ा का निर्वाण निरोध रोक कर उसे प्राप्त कर सकते हैं। दुख अंत की ओर ले जाने का मार्ग क्या है? अष्टांगी मार्ग है। ध्यान रखिए, ऐसा मार्ग जो दुख के अंत की ओर ले जाता है, आठ मार्गों के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है, जिसे अष्टांगिक मार्ग किया जाता है। अगर शॉर्ट फॉर्म में अगर कहीं पूछ दे प्रश्न आज आर्य सत्य क्या है, तो चार आर्य सत्य दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरागमी पदा, निरागमी प्रतिपदा, अर्थात अष्टांगिक मार्ग। इसे याद रख लीजिएगा, अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग के तौर पर इसे विस्तृत चर्चा की जाती है। तो अष्टांगिक मार्ग हम देख लेते हैं क्या है। तो सबसे पहले देखिएगा अष्टांगिक मार्ग पथ में ज्ञान, आचरण, ध्यान संबंधी प्रथाओं से संबंधित विभिन्न परस्पर क्रियाकलाप शामिल किए गए अष्टांगिक मार्ग में। यह अष्ट मार्ग क्या है, सिखाने के स्थान पर न सीखने के बारे में अधिक है, अर्थात हमें न क्या नहीं करना ये ज़्यादा फोकस करता है इस बिंदु पर। जैसे सम्यक ज्ञान होना, यह समझना चार आर्य सत्य उदात्त और सत्य है, या और उसके बाद चार सही विचार क्या, बोध आस्था पर अभ्यास करने से दृढ़ संकल्प और संकल्प लेना चाहिए। सम्यक वाणी रखनी चाहिए, मिथ्यावाद यथा अफवाह, झूठ या सभी प्रकार के असत्य जो हम कटु अपमानजनक वाणी रखते हैं उस पर कंट्रोल करना चाहिए। सम्यक वाणी रखनी चाहिए, सम्यक आचरण करना चाहिए, सही आचरण करना चाहिए। कहने का अर्थ यह है अहिंसा विचार का पालन करना चाहिए, चोरी या यौन अनुपयुक्ति नहीं करनी चाहिए, जीविकोपार्जन का सही साधन करना चाहिए, अर्थात पशुओं का वध नहीं करना चाहिए, ऐसा काम नहीं करना जो दूसरों के आनंद के लिए करने के लिए मजबूर किया जाए। यह कॉन्सेप्ट आज भी आपको कहीं ना कहीं देखने को मिले। हम जीव हत्या क्यों करें, आनंद सुख भय में भय मुक्त करने के लिए, आनंद सुख को प्राप्त करने के लिए यह किया जाता है। सही मानसिक दृष्टि का प्रयास करना, सम व्यायाम अर्थात क्रोध और ईर्ष्या जैसे नकारात्मक विचारों पर भावनाओं को बचाना, सही सचेतना अर्थात मानसिक स्थिति, शारीरिक स्वास्थ्य और भावनाओं को स्पष्ट रूप से बोध होना, उसको रोकने का प्रयास करना, सही एकाग्रता बनाए रखना, यह आत्मज्ञान और बुद्धि बुद्धित्व अर्थ अर्थात समाधि का प्रतीक है, ताकि एकाग्र आप प्राप्त कर सके, अपने जीवन में सफल हो सके। जो लोग मेंटरशिप प्रोग्राम में शामिल हैं, यूपीएससी, bpsc और तो इसके साथ साथ अगर आप टारगेट बैच में भी तो आप इस पैकेज को ज़रूर परचेज कीजिएगा, आपका लाभ होगा। करंट में करंट में लाभ हो जाकर प्ले लिस्ट, इसका वीडियो यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री है, प्ले लिस्ट में जाकर हिंदी न्यूज़पेपर सर्च कीजिएगा, आपको वहाँ ये चीज़ें उपलब्ध हो जाएंगी। पर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू और इन प्राप्त करना हो तो ऐप पर आपको इसका पैकेज बना हुआ है मात्र पाँच सौ निन्यानवे का, टैक्स एक्स्ट्रा दिया जाता है, छः सौ बारह टोटल रुपया पड़ेगा। आप इसको ज़रूर परचेज कीजिएगा, लाभ होगा आपको। चलिए आगे हम बात करेंगे बुद्ध की पांच शिक्षाएं, जिसे पंचशील कहते हैं। ध्यान रखिए, बुद्ध के मठ व्यवस्था में आम लोगों के पालन के लिए और आचरण के लिए, आम लोगों के पालन के लिए उनके आचार संहिता से स्थापित की जैसे पांच उपदेश या पंचशीला के तौर पर भी हम लोग देखते हैं, जिसका नाम हम लोग देखते हैं। अहिंसा और जीव के लिए सम्मान करना, चोरी से वितरित रहना, विरत रहना, यौन दुराचार से विरत रहना, असत्य से विरत रहना और पांचवा नशे से विरत रहना। ऐसी कोई आपको धारणा नहीं है जो नई है, जो ऐसा है जिसे को आप पालन नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है जिसे कठोर प्रवृत्ति बात की गई। आपके शुद्धिकरण अगर कर लेते अपने विचार में, आचरण में शुद्धिकरण कर लेते तो यह मध्यम मार्ग के माध्यम से भी आप इसे प्राप्त कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। चलिए आगे हम बात करेंगे जो आपको जीवन को संतुलित करते हैं। पांच समुच्चय क्या है? बुद्ध के पांच समुच्चय क्या है? बुद्ध का मानना था मनुष्य से पांच समुच्चय का संग्रह है, अर्थात इसकी उचित समझ दुख से मुक्ति की दिशा में एक आवश्यक कदम माना जाता है, जिसमें बात की जाती है भौतिक स्वरूप, अर्थात हम रूप की बात करते हैं। इसमें पांच भौतिक अंग जैसे कान, आँख, जीभ, नाक, शरीर, और संवेदी अंगों के संबंधित है ध्वनि, दृष्टि, संवाद, गंध, अमूर्त जो मूर्त वस्तुएं हैं शामिल की जाती है। ध्यान रखिएगा ये भौतिक स्वरूप ही मानव को प्रभावित करती है। अनुभूति या संवेदना, वेदना कहने का अर्थ है कि इंद्रियों की वस्तुओं से संपर्क, उसमें भावनाओं के समुच्चय तीन प्रकार, सुख, अप्रिय, उदासीन, अर्थात हम किसी व्यक्ति विशेष के साथ इंद्रियों के माध्यम से ही प्रभावित होते हैं। धारणा संज्ञा के, के रूप में देखी जाती है। यह समुच्चय चीज़ों के अन्य चीज़ों के साथ जोड़ने, पहचानने और अवधारणा बनाने की क्षमता विकसित करता है। यह पांच में से तीन है महत्वपूर्ण। मानसिक संगठन अर्थात संस्कार आपके कैसे हैं, तो इसके लिए आपको समुच्चय के अनुभव करने के लिए वस्तुओं के प्रति अनुकूल अनुकूलित प्रक्रिया के रूप में वर्णित किया जाता है संस्कार के तौर पर। नेक्स्ट है पांचवा और अंतिम, चेतना विज्ञान आपका कैसे विकसित है, मानसिक विज्ञान जिसमें अनुभव की भविष्यवाणी चेतना का समुच्चय एक अनिवार्य तत्व है। यह समझना आवश्यक है कि चेतना अन्य समुच्चय पर निर्भर करता है, स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में नहीं है, अर्थात एक दूसरे। तो मैंने आप लोगों को कभी याद है, कभी मैं बोलता हूँ मौलिक अधिकार से पहले कर्तव्य की बात कीजिए आप लोग, तो यही देखिए बात करता है। जो चेतना है अन्य समुच्चय पर निर्भर करता है, यह स्वतंत्र नहीं है, अस्तित्व में नहीं। जो मौलिक अधिकार है ना, अस्तित्व नहीं है, स्वतंत्र नहीं है, यह इसके साथ जुड़ा हुआ है। हाँ, भले हम बात करते हैं अधिकारों की संरक्षण अधिक होनी चाहिए, पर दायित्व के साथ उसका परिवहन भी होना चाहिए। यही कॉन्सेप्ट आपको पॉलिटी में भी देखने को मिलता है, व्यक्ति विकास में भी देखने को मिलता है, क्षेत्र विकास में देखने को मिलता है, राज्य विकास के में भी देखने को मिलता है, एक किसी राष्ट्र विकास, राष्ट्र के विकास में भी यह तत्व देखने को मिलता है, जहां मौलिक अधिकार उसके सर्वांगीण विकास के साथ साथ आपको कर्तव्य के साथ वहित होता है। अब बौद्ध संगीति की बात करें तो चार बौद्ध संगीति हुई है, ध्यान रखिएगा अलग अलग कालखंडों में। तो प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था? राजगीर के सतपर्णी गुफा में। किनके अध्यक्षता में हुआ था? महाकश्यप। संरक्षक कौन थे? अजातशत्रु हर्यक वंश के थे। इसका परिणाम क्या, मुख्य विशेषता क्या था? यह बुद्ध के महापरिनिर्वाण के तुरंत बाद आयोजित किया गया था। जब उनकी मृत्यु हो गई थी उसके तुरंत बाद आपको इसका आयोजन किया गया था। संगति बुद्ध की शिक्षाएं सूत्र पर संरक्षित करने के लिए शिष्यों के लिए नियम निर्धारित करने का उद्देश्य आयोजित किया गया था। इस संगीति अर्थात इस सम्मेलन में के दौरान बुद्ध की शिक्षाओं को तीन पिटकों में विभाजित किया गया। उपाली द्वारा सुत्त पिटक, विनय पिटक का संकलन किया गया था। अब ध्यान रखिएगा, इसके अतिरिक्त द्वितीय बौद्ध संगीति जो तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व में जो सौ वर्ष को बाद हुई, वैशाली में हुई। इसके अध्यक्ष सभा सभा मीर थे और, और शासक कौन थे? कालाशोक जो शिशुनाग वंश के थे। परिणाम के अस्थिवीरों और महासंघिकों का विभाजन हो जाता है बौद्ध संघ में। तृतीय बौद्ध संगीति आपको कब हुई थी? पाटलिपुत्रा में हुई थी। स्थान कहाँ थे? ढाई सौ ईसा पूर्व में। मोगलीपुत्र तीस इसकी अध्यक्षता की थी। अशोक मौर्य शासक थे। परिणाम क्या था? अभिधम्म पिटक का संकलन किया गया और विभिन्न विभिन्न जो विश्व के विभिन्न धर्मों भागों में मिशनरी भेजने का फैसला किया गया। तभी देखते अशोक अपने पुत्रों पुत्रियों को विदेश भेजते हैं धर्म के प्रचार के लिए और कलिंगा युद्ध के बाद धम्म नीति का पालन करते हैं अशोका। उसके बाद चौथी ईस्वी ईसा पूर्व प्रथम, जिसमें अंठानवे ईस्वी आपको मिल जाएगा। कहाँ हुआ था? स्थान कश्मीर में। अध्यक्षता कौन थे? वसुमित्र, उपाध्यक्ष अश्वघोष। और इसके कनिष्क के शासन जो कुषाण शासक हुआ करते थे, इसका परिणाम क्या था? इसमें महाविभाषा शास्त्र का संकलन किया। सभी विचार विमर्श संस्कृत में आयोजित किए गए। ध्यान रखिएगा, जो लोकल भाषा थी उसके विपरीत यहाँ पर संस्कृत भाषा में आयोजित की गई थी। हीनयान छोटा वाहन और महायान बड़ा वाहन, बौद्ध धर्म का विभाजन हो गया। अभिधम्म ग्रंथों की प्राकृतिक संस्कृत में अनुवाद की गई। अब इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। कुछ संक्षिप्त यहाँ से आपको प्रश्न जरूर होंगे। अब कहीं से भी हो, स्थान से हो, अध्यक्ष से हो, संरक्षक से हो, ईस्वी से हो या इसके परिणाम से हो, यहाँ से प्रत्येक एग्जाम में आपको एक प्रश्न जरूर मिल जाएगा। अगर बुद्ध के बारे में पूछा जा रहा है, बौद्ध धर्म के बारे में पूछा जा रहा है, इस चार्ट से एक प्रश्न आपके संभवतः है, ज़्यादा चांसेज यहाँ से पूछ दिए जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे बौद्ध संघ की विशेषता क्या रही थी, वो कैसे आगे बढ़ा, इसको समझने का प्रयास कीजिएगा। अब है कि बौद्ध धर्म के बारे में जब हम बात करते हैं तो कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है। इतिहास का सबसे पुराना पदार्थ क्या है, जहाँ पर हम बात करें गुलामों और दिवालियों के बीमारियों की अनुमति नहीं दी जाती है। परि परिमोक्ष नामक चौंसठ प्रकार के अपराध थे जिनका निषेध किया गया है बौद्ध धर्म में। तो आपसे यहाँ से प्रश्न पूछा जाए कितने प्रकार का निषेध आपको परिमोक्ष निषेध बौद्ध धर्म में निषेध किए गए। महिलाओं को भी शामिल होने की अनुमति बाद के दिनों में मिल जाती है आपको कहने पर। महत्वपूर्ण बौद्ध विद्वान कौन कौन से? मोगलीपुत्तिस जो अशोक के धर्म का अभियान किया था। आपको कुछ महत्वपूर्ण विद्वानों का नाम, बौद्ध ग्रंथों का नाम रखना है, प्रश्न के तौर पर पूछ सकता। अश्वघोष, बुद्ध चरित और संस्कृत नाटक सारिपुत्र प्रकरण, जो सारिपुत्र बुद्ध के शिष्य था उसके संदर्भ में उनके द्वारा लिखा गया था अशोक अश्वघोष के बारे में। नागार्जुन महायान बौद्ध बौद्ध धर्म के माध्यमिक जो स्कूल थे स्थापना इनके द्वारा किए। शून्यवाद का सिद्धांत इनके द्वारा दिया गया। मूल्य मध्य मध्यम कारिका जो सहित उनका महत्वपूर्ण रचना है। इस तरीके से यह नागार्जुन बौद्ध धर्म में योगदान देते हैं। बुद्ध घोष कौन थे? थेरवार, थेरवार जो था सबसे महत्वपूर्ण टीकाकार थे। महत्वपूर्ण रचना विशुद्ध धिगम मगा आपको इनके द्वारा लिखा गया है बुद्ध घोष के द्वारा। धर्मकीर्ति नालंदा के संरक्षक थे और उनके भारत का कांट भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, आपसे प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है, इनको हल्के में मत लीजिएगा धर्मकीर्ति को। चलिए आगे हम बात करेंगे कि असंग और वसु बंधु कौन थे? दो भाई थे जो चौथी शताब्दी में पंजाब क्षेत्र में समृद्ध हुए। तो आपको ध्यान रखिएगा, बौद्ध धर्म पंजाब क्षेत्र में किन किन के द्वारा महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो असंग और वसुबंधु के द्वारा। नेक्स्ट है, असंग अपने गुरु मैत्रेयनाथ द्वारा स्थापित योगाचार या विज्ञानचार स्कूल के सबसे महत्वपूर्ण शिक्षक थे। नेक्स्ट है, स्कूल कहने का मतलब आइडियोलॉजी का भी बात हो रही है। वसुबंधु कालजयी रचना अभिधम्म कोश अभी भी बौद्ध धर्म के एक महत्वपूर्ण विश्वकोश माना जाता है। अभिधम्म कोश को उसके माना जाता है, उनके कालजयी रहे हैं, उनका निर्माण किए हैं। षष्ठांग दीढ़ांग ध्यान रखिएगा, इसका पांचवी शताब्दी के अंतिम श्रेष्ठ बुद्धिजीवी जिन्होंने बौद्ध तर्कशास्त्र के संस्थापक के रूप में अपना नाम अर्जित करते हैं, यह महत्वपूर्ण विद्वान रहे हैं बौद्ध धर्म में। यहाँ से आपको प्रश्न देखने को मिल जाएगा, नागार्जुन हो, विश्वघोष हो, ये सबसे प्रश्न पूछा। बोधिसत्व कौन कौन है ध्यान रखिएगा, महात्मा महायान बौद्ध जो थे उसे बोधिसत्व का ऐसा व्यक्तित्व था जो निर्वाण तक पहुँच सकता है, लेकिन पीड़ित प्राणियों के प्रति करुणा का कारण, अभी भी उनमें करुणा है, मोह माया उसमें फंसा हुआ है, इसके कारण वो प्राप्त नहीं कर पा रहे, इसलिए उस इस स्थिति को क्या कहें, बोधिसत्व बोला गया, बुद्ध के करीब बोला गया, पर इनका निर्माण जरूर होगा, ऐसी बातें की गई। यह हिंदू पौराणिक कथाओं में अवतारों के अवधारणा के समान मानी जाती है। इस तरीके से बोधिसत्व को आप समझिएगा। बौद्ध साहित्य और कला में बोधिसत्व समान व्यक्तित्व रखता है। इस प्रकार से बोधिसत्व कौन कौन से, उनके महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या थी, जिसमें मैत्रेय, वज्रपाणि, अवलोकेश्वर, सा, सामंत भद्र, क्षितिभद्र, क्षितिगर्भ याद रखिएगा। इनकी महत्वपूर्ण विशेषताएं आपको लिखी हुई है, जो महत्वपूर्ण मैं पहले भी चर्चा की, जिससे मैत्रेय भविष्य के बुद्ध और प्रारंभिक बोधिसत्व कहे जाते हैं। अजित बौद्धित बोधिसत्व के रूप में इनको जाना जाता है। बाएं हाथ में जल प्रपात धारण करते थे। लोकप्रिय लाफिंग बुद्धा के मैत्रेय अवतार होने का दावा किया जाता है। आप लाफिंग बुद्धा आप लोग लेकर आते हैं ना घरों में, इन्हीं का अवतार माना जाता है। वज्रपाणि अर्थात इंद्र की तरह वज्र धारण करते थे, शक्ति का चित्रण करते थे। बौद्ध बुद्ध के चारों और तीन रचनात्मक देवताओं के रूप में चिन्हित किया। अन्य दो मंजूश्री और अलोकेश्वर। इस तरीके से आपको अलोकेश्वर क्या थे, अवलोक अलोकेश्वर दयालु थे, बुद्ध की करुणा प्रकट करते थे। सामंत भद्र सार्वभौमिक बोधिसत्व की बात करते थे, धर्म ध्यान ध्यान से संबद्ध थे, अभिव्यक्त क्रिया करते थे। अब क्षतिदर्भ जो पीड़ित पीड़ितों और बच्चों के संरक्षक माने जाते हैं। नरकवासियों धरा अमूर्त प्राणियों का बोधिसत्व इनको माना गया था।
नेक्स्ट है आपको बोधिसत्व में अमिताभ। अमिताभ स्वर्ग का बुद्ध कहा जाता है इनको है। सारी सारी जो सदा परिभूत इनको कभी भी अपमानजनक भावना प्रकट नहीं करते थे। जो बोधिसत्व सारी सदा परिभूत हुआ करते थे वो कभी भी अपमानजनक। मंजूश्री जो बोधिसत्व थे ज्ञान के उत्प्रेरक थे, दस परिमत जो पारमितों के वर्णन करने वाले पुस्तक रखते थे। पुरुष जो बोधिसत्व को अपने बाएं हाथ में ज्वलनशील तलवार रखते थे, तलवार चलाते हुए चित्रित करता है इनको, ध्यान रखिएगा। मंजू आकाश गर्भ अर्थात अंतरिक्ष के तरह असीम इनको माना जाता था, ज्ञान का प्रकटीकरण इनके द्वारा किया जाता है। ये बोधिसत्व आपको जो बुद्ध के करीब हैं पर अभी भी मोह माया में फंसे हुए हैं, जिसके कारण इनको बोधिसत्व कहा गया। सिंपल सा लॉजिक समझिएगा। नेक्स्ट ध्यान रखिए बौद्ध धर्म की शाखा कौन है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण स्लाइड है, आपको यहाँ से प्रश्न जरूर देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए अगर हम बात करें प्रमुख शाखा महायान और हीनयान, तो महायान बौद्ध धर्म क्या है इससे समझिएगा, जिसमें शब्द महायान जो है वो संस्कृत शब्द से लिया गया, जिसका शाब्दिक है बड़ा वाहन। बौद्ध बुद्ध और बोधिसत्व की कृपा और सहायता के माध्यम से मोक्ष प्राप्त किया जा सकता है, ऐसा माना जाता था इनके द्वारा। इसकी उत्पत्ति उत्तरी उत्तरी भारत कश्मीर में हुई है, ध्यान रखिएगा, उत्तरी भारत और कश्मीर क्षेत्र में हुई है। फिर पूर्व में मध्य एशिया, पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया, कुछ क्षेत्रों में चीन, मंगोलिया, कोरिया, तिब्बत, जापान में फैल गया यह महायान शाखा। ध्यान, बौद्ध का महायान शाखा। विश्वास था बुद्ध फिर से जन्म लेंगे, इस इस धारणा बौद्ध पंथों का ध्यान रखिए। बुद्ध की मूर्ति के रूप में पूजा करते हैं, यह इंपॉर्टेंट है, प्रश्न के तौर पर आपको यहाँ से पूछा गया है। क्या महायान शाखा कौन सी शाखा बुद्ध की मूर्ति का पूजा करता था? भाषा कौन थी? संस्कृत थी। महायान संप्रदाय में शामिल कौन थे? शुद्धि मुनि, शुद्धि भूमि, जैन, जैन संप्रदाय, वज्रयान या तंत्रिका बौद्ध धर्म से संबंधित था। यह शुद्ध यह महायान की भी एक शाखा थी, उपशाखा, ध्यान रखिएगा, संप्रदायों को शामिल किया गया था। उपशाखा चित्रमात्रा या माध्यमिक इसको बोला गया। महायान की एक उपशाखा जैन थी, ध्यान रखिए, जैन नहीं, ये जैन नहीं, ये केवल जैन थी, ध्यान रखिएगा जैन। यह चीन कोरिया में प्रचलित थी, जो ताओवाद से भी संबंधित रखता है, इसको थोड़ा सा याद रखना आप लोगों को। हीनयान के संबंध में बौद्ध धर्म का एक छोटा वाहन इसको माना जाता है, परित्यक्त वाहन, दोषपूर्ण वाहन के रूप में भी जाना जाता है इसको हीनयान। अब इसके बाद यह बुद्ध के मूल शिक्षा अंग्रेजों के सिद्धांत पर विश्वास करते थे। यहाँ पर थोड़ा सा कमेंट एरर हो गया है, मिस्टेक। मूल सिद्धांत जो बुद्ध के थे, मूल सिद्धांत वह बोधिसत्व के उनके सिद्धांतों को यह मानते थे। बुद्ध धर्म की रूढ़िवादी कट्टर शाखा इसको मानी जाती थी। बुद्ध की मूल शिक्षाओं का पालन किया जाता किया जाता था। आत्म अनुशासन और ध्यान के माध्यम से व्यक्ति मोक्ष प्रशस्त होते थे। बुद्ध कभी पुनर्जन्म नहीं होगा ऐसा माना जाता। यहाँ से आपको अंतर करना है हीनयान और बोधयान में। यह क्या करता था कि विश्वास था कि बुद्ध फिर से जन्म लेंगे, और यह विश्वास का ये जन्म नहीं लेंगे और उनके विचारों को ही आधार बनाकर इसका पालन करना चाहिए। यह मूर्ति पूजा पे विश्वास नहीं करते थे हीनयान। तो सबसे इंपॉर्टेंट दो अंतर आपको करने का कारण पूछ सकता है, पूछा भी एग्जाम में, पी वाई क्यू में आप मिलाइएगा। भाषा इसकी पाली थी। बुद्ध बुद्ध बुद्धिजीवी थे, देवता नहीं थे, ऐसा इनका मानना था। अठारह उपशिखा इनके उपशाखाएँ शामिल थे, जिसमें सर्व महत्वपूर्ण थे सर्वथा विस्तारम, थेरवानी और स्वतांत्रिक। ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त सम्राट अशोक द्वारा प्रचलित बौद्ध धर्म हीनयान ही था। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है हीनयान किसके द्वारा किसके द्वारा संरक्षित की गई थी? तो अशोक जो थे हीनयान को ही प्रश्रय दिए थे, इस संदर्भ में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अन्य शासक थेरवाद, वज्रयान, जैन। थेरवाद और सर्वा जो सर्वास्तिकवाद है उसमें थेरवाद बौद्ध धर्म के दो शाखाओं के तौर पर देखने को अधिक मिलता है, जिसमें एक रूढ़िवादी और एक प्राचीन, जिसमें प्राय अंग्रेजों की परंपरा के रूप में जाना जाता है, जो बाद के दिनों में आपको विकसित हुआ है। अब थेरवाद एक हीन संप्रदाय के तौर पर देखने को मिलता है। थेरवाद बौद्ध अहत बनने और संसार के चक्र से मुक्ति पाने का प्रयास मानता है। जो यह हर चीज़ सर्वाहित स्थिरवादी जो है हर चीज़ में अनुभवजन्य स्थिति को मानता है और धर्म के कारक शाश्वत रूप में अपने मौजूदगी की वास्तविकता को अपनाता है, ऐसी बातें करता है। थेरवाद बौद्ध धर्म के श्रीलंका में विकसित होता है। अब यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है, श्रीलंका बाद में यह शेष दक्षिण पूर्व एशिया में फैल गया, Cambodia, Laos, Myanmar, Sri Lanka, Thailand प्रमुख धर्म में प्रचार किया गया। तो यह थेरवाद के संदर्भ में आपको जानकारी रखेगा क्षेत्र कहाँ था। वज्रयान के संदर्भ में हम बात करें तो वज्रयान का अर्थ है वज्र का वाहन, तांत्रिक बौद्ध धर्म भी इसे कहा जाता है। बाद के दिनों में तांत्रिक संदर्भ इसमें जुड़े। बौद्ध शाखा भारत में लगभग नौ सौ ईसा पूर्व के आसपास विकसित हुई है और मुक्ति के लिए चम, चमत्कार की बात करता है, शक्ति प्रदर्शन की बात करता है। तिब्बत में विकसित होता है, महिलाओं महिला देवताओं की पूजा पर विश्वास करता है, तारा की तरह जैसे ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखिएगा। यह पूर्वी भारत विशेषकर बंगाल और बंगाल और बिहार जैसे क्षेत्रों में विकसित होता है। वज्रयान, वज्रयान से संबंधित विश्वविद्यालय भी आपको एक है। जैन धर्म, जैन सॉरी जैन नहीं, जैन जो थे, जैन बौद्ध जो थे वो यह महा महायान बौद्ध धर्म की एक उप शाखा के तौर पर थी। अब ध्यान रखें चीन के तांग जो राजवंश के दौरान चीनी बौद्ध धर्म चेन शाखा के रूप में उत्पन्न हुआ और बाद के विभिन्न शाखाओं में विभक्त हो गया। तो यह चीन से संदर्भित जैन शाखा। यह सातवीं शताब्दी में जापान में प्रसार हुआ। ध्यान बौद्ध, ध्यान इस बौद्ध परंपरा सबसे विशिष्ट विशेषता रही, अर्थात ध्यान और करता था। बौद्ध विश्वविद्यालय संस्थापक कौन थे, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय, अदंतपुरी, विक्रमशिला, सोमपुरी, जगदल और वलभी। यहाँ से आपको पी वाई क्यू मिलेगा, आप मिलाइएगा क्वेश्चन को, यहाँ से एक प्रश्न होंगे, हर एक एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछ देता है। संस्थापक कौन थे? नालंदा विश्वविद्यालय कुमार गुप्त प्रथम गुप्त वो शासक थे। बिहार यह क्षेत्र था जहाँ स्थापना अदंतपुरी, गोपाल पाल शासक थे। आपको बिहार में स्थापित विक्रमशिला धर्मपाल आपको पाल शासक बिहार में हुआ। अब सोमपुरी जगदल जो था बांग्लादेश में था, उत्तरी बंगाल इसको बोला जाता है, ध्यान रखिए उत्तरी बंगाल क्षेत्र। हालांकि देखिए इस बार इंपॉर्टेंट है, आपको प्रश्न यहाँ से पूछ सकता है इन दोनों, क्योंकि बंगाल में अभी हाल ही में घटनाएं घट रही है जिसके कारण चर्चा में है। तो आपको सोमपुरी जगदल विश्वविद्यालय आपको याद रखना है। सोमपुरी विश्वविद्यालय धर्मपाल पाल शासक थे, रामपाल जो जगदल विश्वविद्यालय की स्थापना की है, दोनों बांग्लादेश में। वल्लभी विश्वविद्यालय भट्टारक मैत्रेय शासक था जो गुजरात में इसकी स्थापना करता है। तो यहाँ से महत्वपूर्ण आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट के तौर पर यूनेस्को में बौद्ध धर्म के संबंधित विरासत स्थल क्या है, तो यह भी याद रखना है। अभी तक ध्यान रखिएगा नालंदा विश्वविद्यालय बिहार में नालंदा महाविहार पुरातात्विक स्थल के तौर पर विश्व विरासत के तौर पर है। इसके अतिरिक्त सांची मध्य प्रदेश में बौद्ध स्मारक, बोध गया बिहार में महाबोधि मंदिर परिसर, यह दोनों आपको अभी तक एग्जाम में bpsc के एग्जाम में पूछ चुका है, तो ध्यान रखिएगा। इसके अतिरिक्त जो बच गया आपको विश्व विरासत सूची में पूछ सकता है, इसलिए हल्के में मत लीजिएगा इस स्लाइड को। अजंता की बात करें, यह अजंता की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र जो बौद्ध धर्म से आपको यूनेस्को में शामिल किया जा चुका है। अब इसके बाद हेरिटेज सिटी डेवलपमेंट स्कीम हृदय जो है तीन बौद्ध सर्किटों को चिन्हित करता है, जिसमें पर्यटन रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। तो यह सब चीज़ें की गई सरकारों के द्वारा। अगर हम बौद्ध धर्म और बिहार की बात करें तो बिहार में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2025 तक महात्मा बुद्ध से जुड़े स्थलों को आपस में जोड़ आपस में जोड़ने की बात की या बौद्ध सर्किट की बात की। इस सर्किट के तहत मुख्य रूप से पांच सड़कों को जोड़ने की बात, जिसमें Patna Gaya Dobhi road, Assam Darbhanga expressway, Patna ring road, Ramnagar Kachchi Dargah, Dariyapur Manikpur Sahebganj Araria Bettiah road सहित गया हिसुआ राज, राजगीर नालंदा बिहार शरीफ रोड, जो पांच सर्किट के तौर पर विकसित की बौद्ध सर्किट बिहार में। इसके अतिरिक्त राज्य के मौजूद भगवान बुद्ध और जुड़े स्थलों को भी आसानी से जो हो तो इससे पर्यटन का विकास होगा। बौद्ध धर्म के अतिरिक्त प्रमुख स्थल जो रहे हैं बिहार में बोध गया, नालंदा, राजगीर, वैशाली, केसरिया, इसके आने जाने। उसके बाद बुद्ध सर्किट को उत्तर प्रदेश से बुद्ध सर्किट से भी जोड़ा जाएगा। इस तरीके से बुद्ध सर्किट और भी विस्तृत हो। जैसे उत्तर प्रदेश बुद्ध सर्किट में कौन है? सारनाथ, श्रावस्ती, कुशीनगर, कौशाम्बी और कपिल वस्तु। तो इस तरीके से देखते हैं आपको बुद्ध सर्किट में कौन कौन से स्थल है, आपको याद रखना है। करंट में आपको यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक और अंतिम टॉपिक के तौर पर ये चीज़ें समाप्त होगी। अब ध्यान रखिएगा जो चीज़ें मैं आप लोग को रिवाइज करा रहा हूँ, रिवीजन करा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा उसको समय के साथ आप लोग पूरा कीजिएगा। डेली आपको टास्क दे दिया जाता है, डेली टास्क दिया उसे पढ़ लीजिएगा। उससे पढ़ने के साथ साथ क्या करना, स्टडी करना है अपने स्टडी मटेरियल से। स्टडी मटेरियल जो होगा आपका होगा, उसे पढ़ लीजिएगा। कोई भी सोर्स, दुनिया का कोई भी सोर्स से आपको पढ़ना है। पढ़ने से पहले आपको पी वाई क्यू एक बार देख लेना है। पी वाई क्यू कहने का मतलब पी वाई क्यू देखने से ये आपको पता चलेगा ना इस बौद्ध धर्म में हमको क्या-क्या पढ़ना है, कौन-कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिस पर हमको अतिरिक्त समय देने की आवश्यकता है। जब क्लासेज हो जाती है, क्लासेज हो जाती है तो फिर क्लास देखने के बाद पी वाई क्यू को ज़रूर सॉल्व करेंगे आप लोग।
सॉल्व करेंगे तो ही जाके हंड्रेड परसेंट आउटपुट आ पाएगा, नहीं था कम कहीं भी ईमानदारी नहीं बरतिएगा सिलेक्शन नहीं होगा। मैं साफ शब्दों में, कटु शब्दों में बात करता हूँ, इसलिए आपको इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना है। सफलता प्राप्त करनी है तो ईमानदार बनिए, ईमानदार बनिए अपने करेक्टर में, अपने ईमानदारी अपने करेक्टर में लाइए, सभी काम समय के साथ ईमानदारी पूर्वक होगा। तो चलिए फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।